Out of 130 students appearing in an examination 62 failed in English। तो इसको आप वेन डायग्राम से कर लें, कितना 62 फेल्ड हो गए किसमें, आपके English में हो गए। देखिए 62 जो है वो English में फेल्ड हो गए और 52 failed in Mathematics, 24 जो है वो दोनों में फेल हो गए, हिंदी और English एंड मैथ्स दोनों में। Then number of student passed finally, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट बताना है जो पास हुए, फाइनली पास हुए, ठीक है, तो वो आपको यहाँ पर बताना है। देखिए अब यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो ये 24 है, अब ये निकालेंगे तो कितना आएगा, 62 माइनस 24 करेंगे तो कितना आ जाएगा, 38 आ जाएगा। ये कितना आ जाएगा आपका 20, 52 माइनस 24 28 आ जाएगा, ये 24 है। तीनों को ऐड करो आप तो 38 और 28 और 24 इन सबको ऐड करना है आपको, कितना हो रहा है ये आपका, इसको ऐड करेंगे तो ये आपका 25 और 4 9 90 हो गया। टोटल स्टूडेंट कितने, टोटल अगर हम देखेंगे यहाँ पर टोटल हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो कितने हो जाएंगे, 130 टोटल स्टूडेंट्स हैं। तो ये जो failed student, total number of failed student कितने, 90 हैं। तो हम यहाँ से टोटल पास स्टूडेंट अगर निकालें तो कितना आ जाएंगे, पास्ड स्टूडेंट हमारे हो जाएंगे टोटल माइनस फेल्ड स्टूडेंट। तो टोटल कितने 130, फेल्ड कितने हो गए हमारे 90 फेल्ड हो गए, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा हमारा 40 जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर जो है वो ए जो है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो इसका 40 इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट।